हो गया। हाँ जी, good evening everyone, good evening. जल्दी से जल्दी बताओ, आवाज़ आ रही है जी? Good evening, good evening, good evening, good evening. जल्दी से जल्दी बताओ, आवाज़ आ रही है आप लोगों को? जी चलिए। <laughs> देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल, हाँ, all clear, great, okay. So सबसे पहले तो हाँ, thank you so much, thank you so much, ठीक है। और देखिए, ये जो ठीक है teacher of the year award मुझे मिला है, एंड सो ऑब्वियसली बात है, एक गुड फीलिंग आती है। लेकिन गुड फीलिंग तो सबसे ज़्यादा तब आती है जब आप लोगों के एग्ज़ाम्स क्लियर होते हैं, ठीक है। इस साल हमने बहुत रिज़ल्ट दिए हैं, चाहे हमारे पेड कोर्स के स्टूडेंट हैं, चाहे हमारे यूट्यूब के स्टार्स हैं, ठीक है। और बहुत बच्चे जो है मेहनत करते हैं, उनकी मेहनत का ही नतीजा है। देखो, मैं सिर्फ आपको गाइड करता हूँ कि किस तरीके से पढ़ना है, और अगर आप उस चीज़ को फॉलो करते हो, आप सिलेक्शन लेते हो और रिज़ल्ट आता है, तो ऑब्वियसली बात है आप कुछ क्रेडिट, कुछ क्रेडिट मुझे देते हो तो अच्छा लगता है। सो बस उसी चीज़ का नतीजा है जो ये अवार्ड है। और सो मैंने मैसेज में भी लिखा था, और this is only dedicated to you, मतलब this award dedicated only to you, क्योंकि आप हो, आप पढ़ रहे हो, आप सिलेक्शन ले रहे हो, तो मुझे तो अवार्ड्स मिलते रहेंगे, अपने आप ही मिलते रहेंगे, ठीक है। और ठीक है, मेरे को बहुत अच्छा लगा कि हाँ, मतलब आई थिंक मुझे तीन साल होने को हो गए हैं यहाँ पे study iq में, और तीन साल बाद एक कहते हैं ना कि एक मेहनत का फल मिला, ठीक है, वो वाली चीज़ है यहाँ पे। और यही चीज़ मैं आपको कहूँगा कि काम करते रहो, पढ़ते रहो, एग्ज़ाम क्लियर होगा, हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा। लेकिन अगर आप पीछे हट जाते हो, ठीक है, अपने काम से पीछे हट जाते हो, तो कभी ना तो सिलेक्शन मिलेगी, ना ही आपको अवार्ड मिलेगा, ना ही रिवॉर्ड मिलेगा। सीधी सी बात ये है, ठीक है। सो बस यही है जी। एक बच्चा पूछ रहा है पार्टी कब दीजिएगा? पार्टी की क्या बात है, पहले तो एक चीज़ बताओ, पार्टी का मतलब क्या होता है? आप सिलेक्शन लो ना, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ वो है। मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आ, मैं कोशिश करूँ कि सबसे ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए क्लासेस लेके आऊँ, चाहे वो पेड कोर्स में, चाहे वो यूट्यूब के ऊपर। सो यही पार्टी है हमारी अब तक तो। जब सिलेक्शन होगी तब पार्टी करेंगे, मिलेंगे, ठीक है। बट अभी सिर्फ और सिर्फ focus only on the studies, exams, results, waiting list में नहीं रहना, सिलेक्शन लेनी है और टॉप में जाना है, ठीक है। आप देखिए, ठीक है, कोई भी एग्ज़ाम क्लियर करते हो तो बहुत सारे बच्चे, आज भी मैं आपको बता दूं, अभी मेरे को मतलब मैसेज पे मैसेज, मैसेज पे मैसेज थे। सी एच एस एल का एग्ज़ाम था, बहुत बच्चों ने क्लियर किया। आज मेरे को इतने मैसेज आ चुके हैं U P triple S C के कि मैं बता नहीं सकता। और मैं शेयर करते करते थक जाता हूँ। क्यों वो इस वो पता क्यों इतने मैसेज आते हैं? क्योंकि आप लोग मेहनत करते हैं, मैं मेहनत करता हूँ, ठीक है, मैंने मेहनत करी, चीज़ों को बताया कि इस तरीके से पढ़ना है, लेकिन उसके बाद आपकी मेहनत मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन होती है, आपको करनी ही करनी है, और वो अगर कर गया तो सिलेक्शन ले लोगे। सो बस इसी चीज़ से आ, मैं मैं thank you कहूँगा आपको, ठीक है। आप पढ़ रहे हैं तो मुझे रिवॉर्ड मिल रहे हैं, मुझे अवार्ड मिल रहे हैं, तो बस यही है। जब आप लोगों ने पढ़ना छोड़ दिया तो ना कोई अवार्ड मिले ना कोई रिवॉर्ड मिले, बस सीधी सी बात ये है। आप पढ़ेंगे तो हमेशा नाम होगा ही होगा। बस चलते हैं अब क्लास की तरफ, अब टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। और बहुत बातें हो गई, कुछ बात करनी हुई आप लोगों को तो आप मुझे मैसेज करना, ठीक है, इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज करना। यस जी, तो चलिए जी, आज डिस्कस करेंगे हम अपना set number three for the state PCS exam, और इस क्लास को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal। बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे टेलीग्राम चैनल के ऊपर आप यहाँ पे फॉलो कर लेना। यहाँ पे यहाँ पे मेरे साथ one lakh forty one thousand plus बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। कोई पेपर है, कोई आप मुझे ईमेल करना चाहते हैं, कोई भी चीज़, डॉक्यूमेंट, एग्जाम, क्वेश्चन पेपर, तो आप मुझे यहाँ पे कर सकते हैं। क्लियर?
मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं जिसमें से जो बच्चे मैक्सिमम रिजल्ट लेके आए हैं, मैं आपको बता दूं टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है, क्योंकि थियरी सबने थोड़ी बहुत पढ़ रखी होती है। अगर किसी ने नहीं पढ़ी हुई, बिल्कुल स्टार्टिंग से पढ़ना है तो आप पहले जीएस कोर्स लेंगे, ठीक है, जो हमारा पूरा का पूरा थियरी कोर्स है, बिल्कुल बेसिक टॉपिक वाइज चीज़ें स्टडी करी है यहाँ पे। और अगर आपको थ्योरी थोड़ी बहुत भी पढ़ी हुई है तो आपको सीधा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स की तरफ जाना है। यहाँ पे चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज हमने एमसीक्यू डिस्कस किए हैं डिटेल में, polity, history, geography, science, environment, ecology सब के जो हैं, ठीक है। और plus previous year question different different exams के, ऑल ओवर इंडिया एग्जाम्स के यहाँ पे क्वेश्चन डिस्कस किए गए हैं। मॉक टेस्ट भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, मॉक टेस्ट के लिए भी कोई अलग से परचेज करने की जरूरत नहीं है। ये कूपन कोड लगा लेना, आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर तक। जो भी आपको ये चीज़ें हैं आपको मिल जाएंगी, क्लियर। और इन कोर्सेज को आप कहाँ से ले सकते हैं? दो जगह से, study I Q ऐप से या हमारी वेबसाइट study I Q dot com. जैसे ही इसको ओपन करेंगे होम पेज नजर आएगा, यहाँ पे देखिएगा best selling courses, view all का बटन, इस बटन को दबाना, जीएस कोर्स तीसरे नंबर पे देखेगा, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स चौथे नंबर पे नजर आ जाएगा। जो भी कोर्स अच्छा लगे परचेज करें। मॉक टेस्ट नंबर तेरह जो है कल अपलोड होगा, टुमारो कल अपलोड होगा। और <clears throat> इसमें मैंने आपको बताया था, डे वन से बता रखा है कि बायोलॉजी का टेस्ट होगा और ये आएगा कहाँ पे, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स में, और पेपर का लेवल स्टेट पीसीएस और यूपीएससी का होगा। तो start with the first question. Yes ji, start with the first question. देखिए एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, ये अवार्ड दिलाना, रिवॉर्ड दिलाना, ठीक है, सब कुछ आपके हाथ में है। बस आज से, अभी से थोड़ी सी एक प्रण कर लो, कसम खा लो, कुछ भी कह लो कि हाँ नहीं मुझे पढ़ना ही पढ़ना है। देखो सीधी सी बात है, अगर मुझे अवार्ड मिल सकता है तो आपको क्यों नहीं मिल सकता। सी, बस इतना याद रखना। क्यों मैंने तीन साल मेहनत करी और बहुत सारे बच्चे रिजल्ट आए। इस साल आपको पता है कि जितने भी टॉपर्स थे सबने न, मतलब जो है हमारे टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स का जिक्र किया, ठीक है, और बहुत बच्चों ने एग्ज़ाम क्लियर किया, टॉपर्स ने क्लियर किया और नाम लिया हमारे टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स का। वो रीज़न सिर्फ एक यही है कि वो पढ़े हैं, उसे मन लगा के पढ़े हैं। तो बस आप भी मन लगा के पढ़े और निकलें आगे, ठीक है। चलिए जी, start with the first question. Which of the following is not a industrial finance institution? इनमें से इंडस्ट्रियल फाइनेंस इंस्टीट्यूशन कौन सा नहीं है? यूटीआई, आईसीआईसीआई, एसएफसी। <clears throat> तो इसमें जो नाबार्ड है, तो this is not the industrial finance institution. ये क्या है? National bank for agriculture and rural development, NABARD. और ये बना कब था? दिस इज बारह जुलाई नाइनटीन एटी टू को, क्रैफी कार्ड कमेटी की रिकमेंडेशन से, जिसके चेयरपर्सन थे शिव रमन। तो शिव रमन कमेटी की रिकमेंडेशन से। और नाबार्ड जो है ये पैसे देता है एपेक्स बैंक्स है, आरआरबी का, रीजनल रूरल बैंक्स का, कोऑपरेटिव बैंक्स का, ये एपेक्स बैंक है। सो ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पार्ट है ये। Answer number C is the correct answer. UTI union trust, unit trust of India, ICICI industrial bank था आपका, तो आंसर नंबर क्या बनेगा आपका? सी। जी, एग्रीकल्चर के लिए आपका फाइनेंस प्रोवाइड करता है NABARD. Answer number C is the correct one. Yes जी answer number C NABARD. So यहाँ पे नाबार्ड देखिए किन किन चीज़ों के साथ इन्वॉल्व है। माइक्रो फाइनेंस, बहुत छोटे छोटे फाइनेंसेस को, पॉलिसी को इन्फ्लुएंस करने के लिए, क्रेडिट को सपोर्ट करने के लिए, टेक्निकल सपोर्ट के लिए, ग्रुप इन्फॉर्म, ग्रुप फॉर्मेशन के लिए, ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, ग्रुप को लिंकेज करने के लिए, कोऑर्डिनेशन, मोटिवेटिंग पार्टनर्स, इनकरेजिंग, बस वही सीधी सीधी की बात है। Main focus is the agriculture के साथ, बाकी तो चीज़ें किसी भी इंस्टीट्यूशन में जाएंगे तो वो चीज़ें जुड़ती हैं। एक चीज़ आपको और बताता हूँ, आपसे पूछा जाता है R I D F, what is the meaning of R I D F? This is the rural infrastructure development fund. तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड जो होता है ये किसके पास होता है? तो इसका आंसर भी क्या बनेगा? नाबार्ड बनेगा। और नाबार्ड के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में, ये याद रखना। चलिए अगला बताइए जी, क्वेश्चन है प्लेटू फेज का मतलब क्या होता है? प्लेटू फेज का मतलब यहाँ पे क्या होता है, ये आपका क्वेश्चन है। यस बताइए जी, प्लेटू फेज का मतलब क्या होता है? चलो दिखाते हैं आपको। So first of all this is the plateau phase, this is the plateau phase, clear हो गया आप लोगों को। और this is the exponential phase. Exponential का मतलब क्या है कि यहाँ पे बर्थ रेट बढ़ गया डेथ रेट से, समझ आया? बर्थ रेट बढ़ गया डेथ रेट से, मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे जो है आपकी बर्थ रेट बहुत ज़्यादा हाई हो रहा है, डेथ रेट कम हो रहा है, और जिससे ग्रोथ है, पॉपुलेशन ग्रोथ एकदम से बढ़ गई। उसके बाद है ये आपका ट्रांजिशनल फेज। ट्रांजिशनल फेज में क्या होता है आपका कि जो बर्थ रेट होता है, यानी कि नेटैलिटी रेट कहते हैं इसको, बर्थ रेट मतलब नेटैलिटी रेट, ये क्या हो रहा है, कम हो रहा है, और डेथ रेट क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। डेथ रेट बढ़ रहा है मतलब स्टार्ट हो गया, राइज इंक्रीज होना स्टार्ट हो गया, और बर्थ रेट कम होना स्टार्ट हो गया। That is called transitional phase. Plateau phase में क्या होता है, birth rate is equal to death rate, birth rate is equal to death rate. So this is the आपका प्लेटू फेज। यहाँ पे पॉपुलेशन जो होती है यहाँ पे कांस्टेंट रहती है, इस जगह के ऊपर पॉपुलेशन हमेशा कांस्टेंट रहेगी, कोई नई ग्रोथ देखने को आपको नहीं मिलेगी। सो इसका मतलब क्या बनेगा, आंसर क्या बनेगा इसका, A option, birth rate and death rate are equal. Clear? Yes, answer number A is the correct one, answer number A. चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए। BCG vaccine, the word C stand for. ये बीसीजी वैक्सीन में सी वर्ड का मतलब क्या है? So first of all BCG vaccine is for TB, tuberculosis. और टीबी जो होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लाई के कारण जो है ये फैलता है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लाई के कारण ये फैलता है। इसीलिए ये जो बैक्टीरिया है कहीं पे भी आ सकता है, खांसने से, किसी चीज़ को आप जो आपने ड्रॉपलेट से इंगल्फ कर लिए उसमें, ठीक है, दूध में, और दूध में खास करके ऐसे कि जो बोवाइन एनिमल्स होते हैं अगर उनके गट में, उनके पेट में जो है आपका, आ, ये जो है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लाई हो तो उनके दूध से भी जो है ये बैक्टीरिया आ सकता है। इसीलिए हम कहते हैं कि दूध को, आ, जो है गर्म करके पीना चाहिए। द रीज़न वाई, क्योंकि उसके अंदर जो बैक्टीरिया होते हैं वो पनप जाते हैं और अगर वो बैक्टीरिया आपका ये ट्यूबरक्लोसिस का बैक्टीरिया होगा तो आपकी बॉडी में चला गया तो आपको भी सीधा टीबी हो जाएगा। इसीलिए दूध को गर्म करके पीना चाहिए। और वो, वो जो है आपका टेम्परेचर भी में, में होता है mention, that is 71.7 degree centigrade for the, uh, 15 second, 62.8 degrees for the 30 minute. ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। और इसको पास्चराइजेशन ऑफ मिल्क का प्रोसेस कहते हैं, याद रखिए। और इसके लिए वैक्सीन जो है ये है BCG, this is called bacillus Calmette Guerin, bacillus Calmette और Guerin. So this is a vaccine, clear. यहाँ पे सी वर्ड का मतलब पूछा था तो दैट इज कालमेट, तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका ए ऑप्शन बनेगा correct answer. Calmette is the correct answer, A option is the right one, clear, याद रखें, very very important. Answer number A is the right one. Yes, answer number 1 is the correct one, Calmette. और एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा, एक टीबी के लिए और एक वैक्सीनेशन होती है डॉट्स। कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए डॉट्स वर्ड का मतलब क्या है, फुल फॉर्म बताइए, ठीक है। क्लोरीन जो होती है ये वाटर को प्यूरिफिकेशन करने में आपको मदद करती है, सबको पता है। कैडमियम, कैडमियम रॉड्स होती हैं, cadmium rods, boron and cadmium rods in the nuclear reactor, वो क्या करती हैं आपकी, दैट इज द, जो न्यूट्रॉन होते हैं उसको धीरे करने में हेल्प करती हैं, रिएक्शन को कंट्रोल करने में हेल्प करती हैं। So this is the important, uh, जो है क्वेश्चन है यहाँ पे, answer number 1 is the correct answer, bacillus Calmette Guerin. चलिए जी अगला आंसर बताइए, अगला बताओ फटाफट। इनमें से number of shells, uh, number of, uh, electrons बताने हैं, एम शेल में कितने होते हैं। देखिए जी, अगर जब भी हम बात करते हैं आपके कि, अ, जो है आपके इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स की बात करें एम शेल में, तो शेल 4 हैं, के एल एम एन, ठीक है, जिसमें हम 1 2 3 4 रिप्रेजेंट करते हैं। और किसी भी जो ऑर्बिटल्स को निकालने, सॉरी इलेक्ट्रॉन्स को निकालने के लिए शेल में टू एन स्क्वायर का जो है फॉर्मूला होता है। क्या होता है? टू एन स्क्वायर का। तो यहाँ पे एम वर्ड क्या हो गया, एम है आपका तीसरा, तो that means two into three की पावर स्क्वायर, और इसमें क्या बनेगा तीन नौ मल्टीप्लाई बाय दो, that is अठारह। सो इट मीन्स आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन। एम शेल में हमेशा कितने होंगे आपके, that is C option, that is 18 is the correct one. Clear. कहीं पे भी निकाल लीजिए, अगर यहाँ पे पूछा, यहाँ पे, अ, एन में पूछा तो 32 हो जाएंगे, एल में पूछा, एल में हो जाएगा टू इंटू टू की पावर फोर एट हो जाएगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा। So 2 8 18 32, so this is the formula. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, C is the correct one, C. So यहाँ पे देखो के में कितने होंगे 2, एल में 8, एम में 18 और एन में 32। So this is the formula K L M N, this is the electrons. चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए, ये भी साइंस का क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पेपर में आ जाते हैं। कौन से एलिमेंट का जो है एटॉमिक नंबर जो है बड़ा है, किससे? जिंक से। पहली बात तो एटॉमिक नंबर क्या होता है? द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और proton present in an atom is its atomic number. Clear हो गया। जिंक का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 30 होता है। तो इसने पूछा है कि 30 से ऊपर वाला इसमें से कोई एलिमेंट है या नहीं है। कॉपर की बात करते हैं तो 29 है, आयरन की बात करें तो 26 होता है, क्रोमियम की बात करते हैं तो 24 होता है, ब्रोमीन की बात करते हैं तो 35 होता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, bromine is the correct answer. 29, 26, 24 and 35। Answer number क्या बनेगा इसका? D, bromine is the correct one. Bromine 35 is the right one. Yes, D option is the right one. Ji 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 ji, D option, yes, bromine is the correct one. Clear हो गया, क्योंकि 30 के ऊपर यही है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम याद कर लेते हैं, कहीं से भी आ जाता है पेपर में। जिंक की कंजम्पशन हमारी बॉडी में क्या करती है? प्रॉपर तरीके से इंसुलिन का फंक्शन करवाती है। और इंसुलिन क्या होता है? हार्मोन होता है। कहाँ से निकलता है? पैंक्रियाज के beta cells of, uh, beta cell से, आइलेट्स, uh, इस्लेट्स ऑफ लैंगरहैंस से। वो क्या करता है? ब्लड ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देता है। जिंक का आपका इस्तेमाल गैल्वनाइजेशन में भी यूज करते हैं, गैल्वनाइजेशन ऑफ आयरन। जब आयरन के ऊपर, लोहे के ऊपर जंग लग जाती है तो उसके ऊपर परत चढ़ा देते हैं जिंक की, और उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? गैल्वनाइजेशन। याद रखना। कॉपर की बात करते हैं तो कॉपर पहली मेटल डिस्कवर करी गई थी इंडिया में, और अदरवाइज पहली metal that is on the time, at the time of chalcolithic, chalcolithic age के टाइम पे। और, uh, कॉपर की बात करते हैं तो copper is the best, best तो नहीं कहेंगे, बेस्ट तो सिल्वर होता है, silver is the best conductor of heat and electricity, लेकिन सिल्वर महँगा होता है, इसीलिए हम कॉपर का इस्तेमाल करते हैं। आयरन की बात करते हैं, आयरन के ऊपर इनकी ओर्स पूछी जाती हैं, हेमेटाइट, लेमोनाइट, मैग्नेटाइट और साइड्राइट और आयरन पायराइट। आयरन पायराइट होता है एफ ई एस टू, जिसे हम और क्या कहते हैं? फूल्स गोल्ड कहा जाता है, फूल्स गोल्ड, याद रखना है ये सारी चीज़ें। ब्रोमीन लिक्विड होती है रूम टेम्परेचर के ऊपर, तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D, bromine is the correct one. Bromine 35 is the atomic number. ये एक बार पढ़ लेना, एक बार रीड कर लेना ये क्या चीज़ें हैं। यस, चलिए जी, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, इसका रीज़न क्या है? वाटर का बॉइलिंग पॉइंट जी, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट हाई होता है, इसका रीजन क्या होता है? क्योंकि इसके अंदर जो है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस बहुत ज़्यादा होती हैं, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है वाटर के अंतर्गत। This is very very important. Strong intermolecular force, force होती है और ये फोर्स इसीलिए होती है क्योंकि ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है इसके अंतर्गत। Answer number D is the correct answer. Answer number D, hydrogen इसमें बॉन्डिंग होती है, हाइड्रोजन बॉन्ड है जिसके कारण जो है वाटर के पास क्या होती है आपकी, that is boiling point high होता है। समझ आया? और वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है? 100 डिग्री सेंटीग्रेड। अब पेपर में, पेपर में कई बार ये आ जाता है आपको कि अच्छा ये बताओ कि वाटर का बॉइलिंग पॉइंट बताइए, उसमें ऑप्शन आपको फारेनहाइट में दे देते हैं। तो फारेनहाइट में कैसे निकालते हैं, मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, C by hundred is equal to F minus thirty two upon one eighty, ये आपको फॉर्मूला बताया था। तो यहाँ पे सी की, सी की वैल्यू कितनी है? Hundred, hundred by hundred is equal to F minus thirty two upon one eighty, ठीक है। ये हो गया वन, ये बन गया one eighty is equal to F minus thirty two, ये माइनस थर्टी टू इधर होया तो कितना बन गया two one two, that is Fahrenheit कितना हो जाएगा 212। तो आपको पेपर में ऐसे भी पूछ सकते हैं। और अगर आपको केल्विन में पूछ ले कि ऑप्शन केल्विन में डाल दे तो ये आपका फॉर्मूला है C by hundred is equal to K minus two seventy three upon one hundred. तो यहाँ पे कितनी सी की वैल्यू 100, तो 100 से 100 कट गया, ये ऐड हो जाएगा, तो केल्विन में कितना हो जाएगा 373 केल्विन जो है आपका वाटर का बॉइलिंग पॉइंट हो जाएगा। So this is very important point, clear, ये याद रखना। और सेल्सियस और फारेनहाइट किसके टाइम पे बराबर हो जाते हैं, माइनस फोर्टी के ऊपर बराबर हो जाते हैं, ये भी आपको क्लियर होना चाहिए। तो answer number D is the correct one, answer number D. Yes यार, ऐसे ही पेपर में क्वेश्चन आते हैं, ऐसे ही पेपर में एग्जामिनर घुमा लेता है आपको और आप घूम जाते हैं जी। अगला बताइए, एक कॉम्पैक्ट डिस्क सीडी जो होती है, डेटा स्टोरेज होती है, वो टाइप कौन सी है, डेटा स्टोरेज टाइप कौन सी है इनमें से? यस जी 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 बिल्कुल, रिकॉर्डिंग में, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्डिंग में, ठीक है, स्टोरिंग में, प्लेबैक ऑडियो, वीडियो, टेक्स्ट, ये सारी चीज़ों में आपको हेल्प करवाती है सीडी, क्लियर। और ये होती क्या है, this is the optical data storage, this is the optical data storage. इसमें आपको आंसर बनेगा, आप कहीं काफ़ी कहेंगे मैग्नेटिक, काफ़ी कहेंगे इलेक्ट्रिकल, काफ़ी कहेंगे electromagnetic, actually it's a optical data storage. समझ आया आप लोगों को? यस बिल्कुल सही, it's a digital optical data storage, बिल्कुल सही, क्लियर हो गया आप लोगों को। Answer number B is the correct answer. Yes, answer number B clear हो गया आप लोगों को, आंसर नंबर बी। तो ध्यान रखें पेपर में क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है इनमें से कौन सा पेयर मैच नहीं करता शिफ्टिंग एग्रीकल्चर के साथ और स्टेट के साथ। शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को हम और क्या कहते हैं, झूम कल्टीवेशन भी कहते हैं, स्लैश एंड बर्न मेथड भी इसको कहते हैं। एक्चुअली क्या होता है ये, कि एक आपका फील्ड है, प्रॉपर तरीके से फील्ड है, फील्ड का एक हिस्सा आप पहले उगा लेते हो, फिर इसको जला देते हो, फिर उगा लेते हो, जला देते हो, उगा लेते हो, जला देते हो, इस तरीके से। इससे क्या होता है, सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ती है। लेकिन लॉन्ग टर्म में देखें तो सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो ख़राब भी होती है, मतलब लॉन्ग टर्म में। क्लियर। अब क्वेश्चन ये है कि इनमें से जो है आपके, अ, जो एरिया हैं कि इनमें से कौन सी जगह के ऊपर कौन सी चीज़ नहीं है, इनमें एग्रीकल्चर का, अ, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर का स्टेट नहीं है। Dipa that is in the Chhattisgarh, ये बिल्कुल सही है। इट्स पैम्यू मणिपुर, ये भी सही है। जूम कल्टीवेशन असम में बोलते हैं, बिल्कुल सही है। बेवार बिहार में बोलते हैं, गलत। बिहार बेवार जो बोला जाता है ये कौन से एरिया में बोला जाता है बताइए? नहीं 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 यार, <laughs> यस मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में और भी बोलते हैं, धैया, धैया भी बोला जाता है। समझ आया तुम्हें जी? ये I L है, ये पैमल्यू है, it's Pamlou, P M L O U. Jhum जो है असम में तो बोल दिया, असम में यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट इंडिया भी आ सकता है कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया में बोलते हैं। यस, समझ आया तुम्हें? तो आंसर नंबर डी आएगा करेक्ट आंसर। हाँ, दिल टूटेंगे तुम्हारे ऐसे ही कि यार ये क्वेश्चन कहाँ से आ गए, पढ़ोगे नहीं तो ऐसे ही होगा जी। Which is the oldest musical instrument of India? सबसे इनमें से जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट पुराना है वो कौन सा है? जस्ट एक मतलब मैं इसको फैक्ट की तरह से याद करना चाहूँगा, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, सीधा आंसर याद कीजिए, वीणा। बस वीणा इज़ द जो है सबसे पुराना म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है इंडिया के अंतर्गत, और इसको और क्या बोलते थे? हर्प, एच ए आर पी, ठीक है, हर्प और वीणा। मैंने आपको बताया था वीणा बजाते हुए सिक्के किसने इशू किए थे, याद होगा आप लोगों को, समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त जिसे आप नेपोलियन ऑफ इंडिया कहते हैं, वी ए स्मिथ ने बोला था। प्रयाग प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन, इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन इनके नाम पे है, कविराज इनको कहते हैं। सो दैट्स इट। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी। चलिए अगला आंसर बताइए। ये पेपर में आते हैं ऐसे क्वेश्चन, फिर कहते हो कि सर कहाँ से आ गए ये क्वेश्चन, हमें तो पढ़ाए नहीं थे। अभी बहुत बच्चे जो है ना राजस्थान पीसीएस का पेपर दे के आए हैं, तो उनको लगा था कि हाँ बस नॉर्मल क्वेश्चन आ जाएंगे। अब ये थोड़ा कि आप ही सेट करके आओगे पेपर, ठीक है, तो थोड़ा सा पढ़ लो। Yes, which of the following is not a form of the Carnatic music? Not a form of the Carnatic music. Karnataka संगीत का जो है एक रूप नहीं है, वो कौन सा नहीं है? यस यस बताइए। टप्पा, यस बिल्कुल, Tappa is not the form of Carnatic music. याद करो ये चीज़ें, ठीक है, आपको सिर्फ आंसर नहीं याद करना, आपको ये याद करना है कि हाँ इट्स क्राति, स्लोकम और थिलाना, ये फॉर्म है कर्नाटिक म्यूजिक की, और टप्पा जो है ये है सेमी इंडियन म्यूजिकल क्लियर हो गया आप लोगों को? इंडियन, सेमी इंडियन कह दिया मैंने, it's semi classical actually, semi classical, semi classical vocal music है टप्पा। यस, आंसर नंबर डी। जी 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 बिल्कुल। Purandar Das is the father of Carnatic music, आपको बताया था विजयनगर एम्पायर के टाइम पे, बिल्कुल बताया था मैंने आपको, पुरंदर, पुरंदर दास, टप्पा। चलिए जी, क्वेश्चन है वैस्कुलर क्रिप्टोगैम, अपुष्णी संवहनी क्रिप्टोगैम किसे कहते हैं? इसका मतलब यह होता है वैस्कुलर क्रिप्टोग्राम का, ना तो इसके पास फ्लावर हैं, नाइदर सीड्स नॉर फ्लावर्स, ना तो इनके पास बीज होते हैं, ना इनके पास, अ, पत्ते, अ, फूल होते हैं, फ्लावर्स होते हैं, इनमें दोनों चीज़ें नहीं होती। तो वो कौन सा होता है? That is pteridophytes. Pteridophytes, pteridophyte are the vascular cryptogams जिनके पास ना तो सीड्स हैं ना ही इनके पास फ्लावर्स होते हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को? थैलोफाइट्स क्या होते हैं? नॉन मोटाइल, नॉन मोटाइल, क्लियर हो गया? नॉन मोटाइल ऑर्गेनिज्म होते हैं, लोअर प्लांट्स होते हैं, थैलॉइड प्लांट्स इनको कहा जाता है। ब्रायोफाइट्स को क्या कहते हैं? Amphibians of the plant kingdom. What is the meaning of amphibians? Amphibians का मतलब क्या हो गया कि जो पत्ते, जो, जो प्लांट जो है पानी में भी रह सकते हैं और लैंड के ऊपर भी रह सकते हैं। बिल्कुल सही <clears throat> जी, बिल्कुल ठीक है। और स्पोरोफाइट क्या होता है? जिसमें स्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं, मल्टी सेलुलर स्टेज है ये। तो answer number C is the correct answer, pteridophyte is the right one, pteridophytes. चलिए अगला आंसर बताओ, अगला बताइए। 1961 में ज्वाइंट सीटिंग हुई थी, तो किस चीज को रिजॉल्व करने के लिए? First of all joint sitting क्यों होगी? एक बिल की लाइफ होती है 6 महीने, 6 मंथ। कहने का मतलब लोकसभा में और राज्यसभा में इधर उधर इधर उधर करते, चेंजेस चेंजेस करते एक बिल को 6 महीने इधर उधर घुमा सकते हैं। 6 महीने के बाद वो बिल जो हो जाता है वो डेडलॉक हो जाता है, और इस डेडलॉक को तोड़ने के लिए जब राष्ट्रपति को लगे कि हाँ ये बिल आना चाहिए, तो राष्ट्रपति क्या करते हैं, समन करते हैं क्या, जॉइंट सीटिंग अंडर आर्टिकल 108। राष्ट्रपति समन करते हैं, ओनली समन, प्रेसिडेंट समन। कलर क्लियर हो गया आप लोगों को। लेकिन इस ज्वाइंट सीटिंग के अंदर चेयरपर्सन कौन होते हैं? हमेशा स्पीकर ऑफ लोकसभा। अगर स्पीकर एब्सेंट हैं तो डिप्टी स्पीकर ऑफ लोकसभा वहां पे प्रेजेंट होते हैं। समझ आया तुम, तुम लोगों को? यस। अब बात यहां पे यह है कि इस बिल को, अ, सॉरी, अ, जो है इस, अ, अ, ज्वाइंट सीटिंग के अंदर इस चीज को तोड़ने के लिए मतलब पहली बार कब बात हुई थी? So that is in the dowry prohibition bill 1961। Answer number 1 is the correct answer. दूसरी बात कब हुई थी? That is the banking regulation act.
बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1978 में बात हुई थी, समझ आया। Dowry prohibition bill, uh, 1961, banking regulation act 1978 and one more is the POTA, prevention of terrorism act 2002। ये आपकी जो है अभी तक की जो है ज्वाइंट सिटिंग हुई हुई है, ध्यान रखना। ज्वाइंट सिटिंग को समन करने का काम सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति का है, लेकिन चेयरपर्सन हमेशा स्पीकर ऑफ लोकसभा बैठते हैं। Answer number 1 is the correct answer. Yes, बिल्कुल, ज्वाइंट सिटिंग दो केसेस में नहीं हो सकती, ना मनी बिल के केस में ना कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल के केस में। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग। चलिए जी, अगला आंसर बताइए। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। Who was the mother of Mahavira? Mahavir की माता का नाम बताना है, क्या है? बड़ा कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन है जब मैंने पढ़ा था, ठीक है। क्यों? क्योंकि नाम पर सभी सुने सुने से थे। एक्चुअली इनमें चार तीन नाम हैं जो महावीर जी के साथ जुड़ते हैं। एक्चुअली क्या है, महावीर जी का जो फादर है उनका नाम है सिद्धार्थ और मदर है त्रिशला, मदर है त्रिशला। और महावीर जी की वाइफ का नाम है जशोदा और इनकी बेटी का नाम है, डॉटर का नाम है अनोजा, जिसे हम प्रियदर्शिनी कहते हैं, प्रियदर्शिनी, ठीक है, ये ध्यान रखना। So answer number C is the correct answer, Trishala is the correct answer. और महावीर, वर्धमान महावीर 24 तीर्थंकार रहे हैं और तीर्थंकार यानी कि गुरु और जो है जिनको कैवल्य प्राप्त हो जाता है, न-, निर्वाण प्राप्ति हो जाती है, और उनको हम अरिहंत के नाम से जानते हैं और तीर्थंकार के नाम से जानते हैं। That's it. तो आंसर इसमें क्या बनेगा? C is the correct answer. Yes, Trishala is the right one. Yes, चलिए, फर्स्ट टेलीग्राफ लाइन जो है आपकी कहां पे स्टार्ट करी गई थी? इंडिया में। यस, इंडिया में कौन से साल में पहली टेलीग्राफ लाइन जो है स्टार्ट करी गई थी? बिल्कुल, टेलीकम्युनिकेशन, टेलीग्राफ कब स्टार्ट किया गया था इंडिया में? That is in the 1851। 1851। Answer number 1 is the correct answer. Between the Calcutta and Diamond Harbour, दोनों के बीच में, दोनों के बीच में, याद रखें, इंपॉर्टेंट है। Answer number 1 is the correct answer. 1851 is the correct one. 1851, yes, शाबाश, 1851, ठीक है। ये देखो, Calcutta and Diamond Harbour 1851 British India ने इंस्टी-, जो है इसको इंट्रोड्यूस किया था। एक्सपेरिमेंट इन्होंने 1850 में किया था, 1851 में इंट्रोड्यूस कर दिया था। चलिए जी, अगला आंसर बताइए। The declaration of right of man is related with, declaration of right of man ये एक्चुअली एक फंडामेंटल डॉक्यूमेंट है। <clears throat> फंडामेंटल डॉक्यूमेंट है the declaration of right of man, ये किसके साथ संबंधित है? ये 1789 में फ्रेंच असेंबली में बात हुई थी, तो that is related with the French revolution. Answer number B is the correct answer. काफी बच्चे यहाँ पे अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के ऊपर बात करेंगे। अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस की बात करें तो यहाँ पे बिल ऑफ राइट्स की बात हुई थी, ये ध्यान रखना। समझ आया आप लोगों को? जी जी, United States bill of, United States bill of rights की बात हुई थी वहां पे, ध्यान रखना ये चीजें। जी जी जी, तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है? French revolution. और यहां से फ्रेंच रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन से हमने तीन वर्ड लिए थे, दैट इज इक्वालिटी, लिबर्टी और फ्रेटर्निटी। इक्वालिटी, लिबर्टी और फ्रेटर्निटी वर्ड लिए थे फ्रेंच रेवोल्यूशन से। रशियन रेवोल्यूशन की बात करें 1917, ठीक है, और रशिया, रशिया से हमने बोरो किया है फंडामेंटल ड्यूटीज और 5 ईयर का प्लान कॉन्सेप्ट यहाँ से बोरो किया है। अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1776 आज़ाद हुआ, अमेरिका आज़ाद हुआ था 1776 में। जी बिल्कुल, यहाँ पे United State declaration of independence हुआ था, बिल्कुल सही। समझ आया आप लोगों को? सो आंसर इसमें क्या बनेगा जी? B option, French revolution. Question देखिए जी क्या है, which of the following statement is not correct for enzyme. इनमें से कौन सी चीज जो है एंजाइम्स के लिए करेक्ट नहीं है? Start with the first point, almost all enzymes are protein. ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है कि हाँ सारे एंजाइम जो होते हैं वो प्रोटीन, प्रोटीन्स होते हैं, लेकिन सारे प्रोटीन्स एंजाइम नहीं हो सकते, ये भी ध्यान रखना। एक an active site of an enzyme is a pocket into which the substrate fit, बिल्कुल सही है। एंजाइम की एक एक्टिव साइट क्या होती है? एक पॉकेट होती है जहां पे कोई आपका सबस्ट्रेट जो होता है फिट कर जाता है, ये भी आपका पॉइंट सही है। Most of the enzyme get damaged at high temperature, enzyme अगर देखा जाए तो हाई टेम्परेचर के ऊपर खत्म हो जाते हैं, ये भी सही है। एंजाइम एक्सेलरेट द रिएक्शन, ये भी सही है यहां तक, by increasing the activation energy, नहीं इंक्रीजिंग ना होके वो क्या कर देता है, डिक्रीज कर देता है एक्टिवेशन एनर्जी को। एंजाइम रिएक्शन को तो एक्सेलरेट कर देगा, लेकिन कैसे? By decreasing the activation energy. तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका? ये पॉइंट गलत हो गया तो यही आंसर बनेगा, क्योंकि नॉट पूछा था, तो इसमें D is the correct answer, D option. समझ आया? इंक्रीज ना करके वो डिक्रीज करता है। ये पेपर में सिर्फ वर्ड्स का खेल है, मैं बता दूं आपको, पेपर में सिर्फ वर्ड्स का खेल होता है, चीजें बहुत आसान और बहुत सीधी सीधी आती हैं, लेकिन वहां पे गड़बड़ हो जाती है पेपर में। चलिए जी अगला आंसर बताइए। League of nation, league of nation कब बना था? पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस हुई थी, Paris peace conference after the first world war. World war one कब हुई थी? 14 टू 18। उसके बाद आपकी पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस हुई और उसके बाद बना लीग ऑफ नेशन, 10 जनवरी 1920 को बना। 10 जनवरी 1920 को बना। एक इंटर गवर्नमेंट, अ, जो है ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम क्या है? वर्ल्ड पीस को मेंटेन करना। जैसे यूएन है हमारा, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन बना था 24 अक्टूबर 1945 को, 24 अक्टूबर 1945। वो भी क्या था? पीस, डैट मीन्स पीस। उससे पहले same organisation league of nation था जिसका काम पीस, अ, मेंटेन करना था, लेकिन इतनी पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी तो कोई भी देश इनकी बातें नहीं मानता था। तो उसके बाद जो है जाके सेकंड वर्ल्ड वॉर भी हो गई हमारी 39 से 45। कितना नुकसान हुआ पूरे वर्ल्ड को पता लग गया कि नुकसान हमारा ही है, लड़ने में भी और जीतने में भी हमारा नुकसान है, हारने में भी हमारा नुकसान है। तो उसके बाद जो है वर्ल्ड वॉर, अ, 2 के बाद यूएन बना था। तो that is the C option, 10 January 1920। Clear? World war 1 के बाद ये लीग का जो आइडिया था अमेरिकन प्रेसिडेंट वुड्रो विल्सन का आइडिया था, ये याद रखना, वुड्रो विल्सन का। चलिए जी अगला आंसर, अगला आंसर बताइए जी, क्वेश्चन बताइए जी क्या कहता है। क्वेश्चन बोलता है एक बीमारी है स्कर्वी, ठीक है, स्कर्वी रोग है, ये किसके कौन से विटामिन की कमी के कारण होता है। पहले तो स्कर्वी पता होना चाहिए होता क्या है। स्कर्वी में क्या होता है, जो दांत होते हैं मसूड़े, उसमें ब्लड आने लग जाता है आपको, ठीक है, मेनली ब्लड आता है, ये ध्यान रखना। और ब्लीडिंग फ्रॉम द गम्स ये होने लग जाता है, और ये विटामिन सी की कमी के कारण हो जाता है। विटामिन सी को हम और क्या कहते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड, और ये वाटर सॉल्युबल विटामिन है, ऑब्वियसली बात है। सबसे ज़्यादा खाने में लॉस होता है विटामिन का जब आप पकाते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा विटामिन में किसका, विटामिन सी का नुकसान होता है, ये पता होना चाहिए। विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं और इसकी कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है, याद रखें। विटामिन ए की बात करें, इसका नाम होता है रेटिनॉल। विटामिन ए का नाम है रेटिनॉल और इसकी कमी से नाइट ब्लाइंडनेस और ज़ीरोप्थैल्मिया देखने को आपको मिल जाता है, नाइट ब्लाइंडनेस और ज़ीरोप्थैल्मिया। विटामिन बी तो कॉम्प्लेक्स है, vitamin B is water soluble again, vitamin B complex है। विटामिन बी वन याद कर लो, थायमिन जो पेपर में बहुत बार पूछा जाता है और इसकी कमी से हो जाता है बेरी बेरी रोग। और विटामिन बी ट्वेल्व याद कर लो, साइनोकोबालामिन जिसे हम और क्या कहते हैं, कोबाल्ट कंटेनिंग विटामिन कहते हैं, ये हमारा आ, इसकी कमी से मेगालोब्लास्टिक अनीमिया हो जाता है, याद रखें। Vitamin D is sunshine vitamin और इसको कैल्सीफेरोल कहते हैं और कैल्शियम कंटेनिंग विटामिन कहते हैं इसको, और इसकी कमी से रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया हो जाता है जो हड्डियों में दिक्कतें कॉज करता है। ऑस्टियोमलेशिया हो जाता है बड़ों में और रिकेट्स हो जाता है बच्चों में। तो आंसर इसमें C is the correct answer, vitamin C is the right one. So these are the sources of the vitamin C. Grapefruit, oranges, strawberry, papaya, guava, ठीक है, और ये आपका जो भी जितने भी सारी चीज़ें हैं ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए। So these are the vitamin C. अगला बताओ यस यस बिल्कुल, विटामिन वर्ड किसने दिया था? फंक ने दिया था, बिल्कुल सही, विटामिन वर्ड फंक ने दिया था। क्वेश्चन देखो, who decide over the matter in case of difference on opinion among the chief election commission and other two election commission. आपको पता है इलेक्शन कमीशन का जो आर्टिकल है वो 324 है। पहले एक ही आपका इलेक्शन कमीशन होता था, मतलब एक, एक ही पर्सन होता था, वही, वही चीफ होता था। ये दो ऐड किए गए थे, कब ऐड किए गए थे? सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1988 हुई थी, जो इंप्लीमेंट हुई थी 89 में, जब हमारी एज, वोटिंग एज 21 से 18 साल करी गई थी, तो उसी के साथ ये दो पर्सन को भी इंक्लूड किया गया था। कहाँ पे? चीफ इलेक्शन कमीशन के साथ मिलके ये अपना जो है, अ, चीज़ें आगे चलाएगा। पर बात यहाँ पे ये हो रही है कि अगर इनमें से डिस्प्यूट हो जाए दो और इनका, तो कौन करेगा? तो जहाँ पे मेजोरिटी जाएगी, जहाँ पे मेजोरिटी जाएगी वहीं से आपका काम हो जाएगा, इसमें कोई और इंटरफेयर नहीं करेगा। तीनों में से दो वोट जिसके पास आगे, तीनों में से दो वोट जिसके पास आगे वो करेगा। अरे कहाँ सुप्रीम कोर्ट यार, क्या बात करी जा रहे हो? सुप्रीम कोर्ट कहाँ जाएगी? सुप्रीम कोर्ट तो सिर्फ दो काम करती है, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन को, डिस्प्यूट को सॉल्व करती है आर्टिकल 71 में। कितनी बार समझा रखा है मैंने आपको, ये कमीशन का काम थोड़ा संभालेगी। हाँ सुप्रीम कोर्ट आप क्या समझ हो, बिल्ली है, मतलब छोटी मोटी चीज़ है वो, बहुत बड़ी चीज़ है, बड़ी बड़ी चीज़ें संभालती है वो। समझ आया तुम्हें? तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। चलिए, Visvesvaraya iron and steel limited is located in the state of. Visvesvaraya iron and steel plant जो है ये स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की यूनिट है और ये भद्रावती इंडिया में देखने को आपको मिलती है। अब क्वेश्चन ये है कि भद्रावती कहाँ पे है? भद्रावती आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में लिख के कहाँ पे है, ठीक है। चलो ये आपका मैं होमवर्क दे देता हूँ, थोड़ा सा आप भी होमवर्क करें। भद्रावती में है, लेकिन आपका, आपका क्वेश्चन ये है कि भद्रावती कहाँ पे है, इन राज्यों में से कहाँ पे है। Clear? Iron and steel plant के ऊपर मेरे दिमाग में एक ही क्वेश्चन मेन आता है पेपर में, जो पेपर में बहुत बार पूछते हैं। सेकंड फाइव ईयर प्लान के ऊपर फोकस किया गया था इंडस्ट्रीज के ऊपर, और इंडस्ट्रीज के ऊपर आयरन एंड स्टील प्लांट लगाए गए थे और वो लगाए गए थे तीन। ये सेकंड फाइव ईयर प्लान 56 से 61 तक का था। मैं पीसी महालनोबिस ने ये प्लान दिया था, जिन्होंने नेशनल स्टैटिस्टिकल, अ, जो है इंस्टीट्यूट बनाया था कोलकाता में। इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को, जिस दिन हम सेलिब्रेट करते हैं नेशनल स्टैटिस्टिकल डे सेलिब्रेट किया जाता है। और ये तीन आयरन एंड स्टील प्लांट कहाँ कहाँ पे लगे थे? भिलाई छत्तीसगढ़ में, और भिलाई छत्तीसगढ़ में किसकी मदद से लगे थे? यूएसएसआर की मदद से लगे थे। और राउरकेला उड़ीसा में, ये वेस्ट जर्मनी की मदद से। और दुर्गापुर, अ, दुर्गापुर ब्रिटिशर्स ने लगाई थी, ये आपकी लगाई थी, अ, ये लगाई थी वेस्ट बंगाल में। ये ध्यान रखना सारी चीज़ें, ठीक है। तो अब आपका क्वेश्चन ये है, ये जो मैंने आपको कमेंट सेक्शन में पूछा है कि ये बताइए, यस ये बताइए कि विश्वेश्वरैया आयरन एंड स्टील प्लांट जो है इनमें से कौन सी स्टेट में है, ठीक है।
सो गाइज ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। आई होप आपको अच्छा लगा होगा लेक्चर। अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कर दीजिए। बाकी अपडेट्स आपको मिलते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर, यहाँ पे क्लासेस, वीडियो लेक्चर, पीडीएफ सबको शेयर किया जाता है। इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हो और कोई पेपर होता है आपका तो आप मुझे यहाँ पे सेंड कर सकते हो, क्योंकि हर डिस्कशन मैं ऐसे ही करता हूँ साथ के साथ। क्लियर। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, जैसे आज हमने एमसीक्यू डिस्कस करे डिफरेंट डिफरेंट जगह के, तो अगर आप मेरे से पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस पूरा जीएस पढ़ना चाहते हैं तो मेरा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स ले सकते हैं, जिसमें हमने chapter wise, topic wise MCQ discuss किए डिटेल में। प्लस यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम के, SSC, railway, defence, state exam, state PCS, सबके मैंने एमसीक्यू डिस्कस किए हैं यहाँ पे। और यहाँ पे मॉक टेस्ट भी आपको देखने को मिलता है। मॉक टेस्ट के लिए कोई अलग से परचेज करने की जरूरत नहीं है। ये कूपन कोड लगाएंगे तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा, ये वाला कूपन कोड लगा के। जीएस कोर्स की बात करें, ये हमारा थियरी कोर्स है, बिल्कुल बेसिक टॉपिक वाइज इसमें स्टडी करी गई है। अब आप इन कोर्सेज को कहाँ से ले सकते हैं? दो जगह से, या तो आप study I Q ऐप से ले सकते हैं या हमारी वेबसाइट study I Q dot com से। जैसे आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज, यहाँ पे देखिएगा best selling courses, view all का बटन, इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, जीएस कोर्स तीसरे नंबर पे दिखेगा, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आपको चौथे नंबर पे नजर आ जाएगा। जो भी कोर्स अच्छा लगे आप परचेज करें, प्रेपरेशन को आगे बढ़ाएं। क्लियर। और कुछ भी डाउट होता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। सो, सुबह मिलते हैं। और इस बार सैटरडे को मैं मैराथन क्लास नहीं लूँगा, मैराथन क्लास लूँगा संडे को। ऑलरेडी मैंने इवेंट बनवा दिया है, देख लेना, रिमाइंडर सेट कर लेना, और मैराथन क्लास मैं संडे को लूँगा इस बार, ठीक है। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care, bye bye, जय हिंद।